आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, हमें प्रश्न दिया गया है कि हिंदी भाषा के सतत और व्यापक मूल्यांकन के संदर्भ में कौन सा कथन उचित नहीं है। हमारे पास यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं। ये हमारा पहला विकल्प है, ये दूसरा विकल्प है, ये तीसरा विकल्प है और ये चौथा विकल्प है। हमें यहाँ पे बताना है कि इसका सही उत्तर क्या हुआ। तुम सबसे पहले देखते हैं कि सतत और व्यापक मूल्यांकन क्या होता है। सतत और व्यापक मूल्यांकन। सतत और व्यापक मूल्यांकन का अर्थ होता है कि बच्चों के समस्त कौशल या फिर कह सकते हैं गुणों का विकास। क्या अर्थ होता है इसका? तो इसका अर्थ होता है बच्चों, हम इसे सही से लिख लेते हैं, क्या होगा ये? बच्चों के समस्त कौशलों या फिर कह सकते हैं गुणों का विकास का विकास क्या कहलाता है? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन कहलाता है। यदि विकल्प में देखें तो हमारा पहला विकल्प क्या है कि यह बच्चे के संदर्भ में ही मूल्यांकन करता है। तो सतत और व्यापक मूल्यांकन जो है जो है वो बच्चे के संदर्भ में ही मूल्यांकन करता है। तो विकल्प पहला इसका क्या है? मतलब कि जो विकल्प पहला या कथन क्या है? उचित है। तो हमारा विकल्प पहला नहीं होगा। विकल्प दूसरा है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बच्चों की सीखने की क्षमता और तरीके के बारे में जानकारी देता है। तो जो हमारा विकल्प दूसरा कथन है ये भी सही है, क्योंकि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के द्वारा क्या होता है कि बच्चे की उपलब्धि स्तर जानने का मतलब कि उपकरण नहीं होता, बल्कि यह बच्चों ने कितना सीखा है यह इससे या इसकी जानकारी मिलती है। तो हमारा विकल्प दूसरा भी नहीं होगा। विकल्प तीसरा है कि यह बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण श्रेणी विभाजित करने में विश्वास रखता है। तो यह हमारा विकल्प तीसरा इसका सही उत्तर, क्योंकि यह बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण श्रेणी में विभाजित करने में विश्वास नहीं करता है। और विकल्प चौथा है कि यह बताता है कि बच्चों को किस तरह की मदद की ज़रूरत है। तो हमारा विकल्प चौथा जो कथन है वो भी सही है, तुम्हारा विकल्प चौथा भी नहीं होगा, अथवा हमारा जो विकल्प तीसरा है वो इसका सही उत्तर है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।